हे गाइस, दोबारा से स्वागत है आपका हमारे चैनल इंडियन मीडिया एक्सप्रेस में। आज हम बात करने वाले हैं अनुपमा सीरियल के आगे के एपिसोड के अपडेट के बारे में। अगर आपको जानना है ये कौन सा एपिसोड है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। बढ़ते हैं एपिसोड में। एपिसोड के शुरुआत में अनुपमा अपनी माँ और भाई को थैंक यू कहती है। अनुपमा कहती है, आज एक काम और भी करना है, किसी से मिलना है। वहीं दूसरी ओर वनराज बहुत खुश होता है और तैयार होता है किसी से मिलने के लिए। क्या लगता है आप लोगों को, अनुपमा क्या वनराज से मिलने जा रही है? आगे हमें देखने मिलता है अनुपमा अनुज को बहुत याद कर रही होती है। दूसरी ओर अनुज और अनुपमा के घर को बरखा उसके अकॉर्डिंगली पूरा चेंज करती है और खुद से ये डिसाइड करती है कि अब इस घर को वो अपने हाथों से जाने नहीं देगी, अब ये घर उसका ही है। वहीं अनुपमा अनुज को भुला नहीं पा रही होती है। अनुपमा बस अनुज की खुशी चाहती है, भले ही वो उससे दूर रहकर ही क्यों ना हो। अनुपमा छोटी अनु को भी भुला नहीं पा रही होती है और वो कहती है खुद से, मम्मी आपको बहुत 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 प्यार करती है। वहीं वनराज पूरी शाह फैमिली को एक लेटर पढ़कर सुनाता है और वहीं आपको दोबारा पुराने वाले वनराज की फीलिंग आती है। वनराज सभी को बताता है कि उसे एक बड़ी अपॉर्चुनिटी मिली है, उसे एक बड़ी कंपनी में नौकरी मिल गई है, जिस पर पूरा शाह परिवार बहुत खुश होता है। और वहां वनराज अपना एक फेमस डायलॉग मारता है, vanraj Shah is back. Comment में जरूर बताना कि किस किस को ये डायलॉग याद है अभी तक। वहीं दूसरी ओर अनुज माया के घर आ जाता है ताकि वो छोटी अनु से मिल सके। वहीं माया की हरकतें ये साफ दर्शाती हैं कि वो क्या चाहती है। वहीं अनुपमा को दूसरे के ताने सुनने पड़ रहे हैं। अंत में आप देखेंगे अनुपमा माया को फोन करती है और कहती है बेबली से बात करनी है उसे, यानी कि अनुपमा छोटी अनु से बात करना चाहती थी और माया उसे कहती है कि वह बाहर आई हुई है। तभी अनुपमा अनुज के बारे में पूछती है, जिस पर माया फोन रख देती है और अनुज के पूछे जाने पर माया कहती है वो उसके किसी दोस्त का फोन था। वहीं आप देखेंगे अनुपमा को खुश करने के लिए उसके तीनों बच्चे उसके साथ नाचते हैं, सेलिब्रेट करते हैं और उन चीज़ों को वनराज रिकॉर्ड कर लेता है। आप लोग को नहीं लगता सभी अनुज और अनुपमा को अलग करना चाहते हैं? एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। अनुपमा सीरियल के बारे में अपडेट्स जानने के लिए, देखने के लिए हमारे चैनल इंडियन मीडिया एक्सप्रेस को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को सीरियल से जुड़े हुए और भी अपडेट्स इसी तरह मिलती रहे। बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि आप लोगों को एपिसोड्स के अपडेट्स सबसे पहले मिले। मिलते हैं आपको किसी और एपिसोड्स में, किसी और वीडियो में, किसी और अपडेट्स के साथ। यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much for watching.